Hello friends, तो आज मैं फिर से आप लोगों के सामने चार ब्यूटीफुल से DIYs Diwali के लिए शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फर्स्ट DIY बनाते हैं, Door Hanging बना रही हूँ। तो ये कॉर्नफ्लेक्स के बॉक्स है, कोई भी आप पतला कार्डबोर्ड का बॉक्स ले लीजिएगा और उसको इस तरीके से कट कर लीजिएगा। दो बनाऊंगी, एक के लिए मुझे फाइव कार्डबोर्ड चाहिए, तो मतलब टोटल टेन चाहिए। और उसके बाद आप कोई भी फैब्रिक ले लीजिएगा जो आपके घर पे अवेलेबल हो। मेरे पास ये ब्लाउज़ का फैब्रिक था जो मैं ब्लाउज़ सिलवाती नहीं हूँ, तो मैं उसी का यूज़ कर रही हूँ। तो उसको इस तरीके से कट करके, क्योंकि मेरा फैब्रिक बहुत हल्का है, तो मैं इसके ऊपर पहले पिंक कलर का, लाइट कलर का एक पेपर लगा दे रही हूँ, जिससे कि कार्डबोर्ड का जो है वो विजुअल ना हो। और उसके बाद मैं उसके ऊपर फैब्रिक लगाऊंगी। अगर आपका मोटा कपड़ा है तो आपको ज़रूरत नहीं है इस तरीके से लगाने की, लेकिन अगर हल्का है तो आप इस तरीके से लगा देंगे तो दिखेगा नहीं। फिर इसको आप ग्लू की हेल्प से लगा सकते हैं, इसको आप फैब्रिक ग्लू से भी लगा सकते हैं। इसलिए मैं फेविकोल ऑल फिक्स का यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से देखिए, ये क्योंकि फेविकोल ऑल फिक्स से इंस्टेंटली चिपक जाता है, तो इस तरीके से हम पूरा कवर कर लेंगे इसको। बहुत ही सुंदर सी वॉल हैंगिंग है, तो आप इसको ज़रूर देखिएगा। देखिए इसके बाद आप कोई भी गोल्डन लेस लीजिएगा, थोड़ी सी पतली, इस तरीके से हम लगा देंगे। जैसे काइट बनता है ना, उस तरीके का शेप हमको देना है इस तरीके से। फिर नीचे थोड़ा सा कलरफुल इस तरीके वाली लेस हमको लगानी है इस तरीके से। देखिए बहुत ही सुंदर सा DIY है। और लास्ट में मैं अभी मतलब इस DIY के कंप्लीट होने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि इस DIY का आइडिया मुझे कहाँ से आया। उसके बाद देखिए इधर भी हम लेस लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे गोटा पट्टी वाले फ्लावर जो आते हैं, इस तरीके से हम मैंने टेन बना लिए हैं, पाँच में एक में एक हैंगिंग में यूज़ करने वाली हूँ। तो देखिए इस तरीके से हमारा रेडी हो जाता है। अब हम गोटा पट्टी वाली लेस लेंगे और उसको पहले हम यहाँ पे चिपका के थोड़ा सा और फोल्ड कर देंगे, जिससे ये हैंगिंग के लिए रेडी हो जाए यहाँ पे। और उसके बाद इसको हम प्रॉपर इस तरीके से चिपका देंगे। देखिए
उसके बाद देखिए हमें इसको चार पाँच अंगूर के गैप में इस तरीके से चिपकाते हुए जाना है। इस तरीके से देखिए हम पांचों चिपका देंगे। बहुत ही सुंदर सी हैंगिंग बनने वाली है। सो अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देखें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर सी हैंगिंग हमारी बनकर तैयार हो गई। नीचे मैंने एक लटकन लगा दिया है, ये ब्लाउज़ का लटकन जो होता है। आप चाहें तो इसको एज it is भी छोड़ सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ इसका आइडिया कहाँ से है। ये अमेजॉन पर देखिए चार सौ साठ रुपये का दो पीस मिल रहा है। इसमें देखिए नीचे देखिए हैंगिंग भी नहीं है, सेम टू सेम मैंने इसको इस तरीके से बना लिया और सिर्फ तीस चालीस रुपये के कॉस्ट में। तो बहुत ही ईजिली ये बहुत सुंदर सी हैंगिंग बनकर रेडी हो गई है। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये दिवाली के एकदम परफेक्ट वाली हैंगिंग है। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको मेरी ये हैंगिंग कैसी लग रही है। तो चलिए नेक्स्ट DIY अपनी बनाते हैं। फिलहाल ये हैंगिंग तो मुझे बहुत बहुत सुंदर लगती है और जहाँ भी लगा दो ना एक रॉयल वाली फीलिंग, बहुत सुंदर सी हैंगिंग हमारी बहुत ही वेस्ट मटेरियल से बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। हम चार सौ साठ रुपये का ही अमेजोन का लेने वाले थे, बस हमने उसको बना लिया। चलिए सेकंड बनाते हैं कैंडल होल्डर। मेरे पास ये लास्ट ईयर का कुछ बेस बना बचा हुआ जो कैंडल्स हम जलाते हैं, इसको इस तरीके से देखिए लीप्स का शेप देके और हैमर की हेल्प से मैंने इसको दबा दिया है। उसका देखिए हम कार्डबोर्ड लेंगे, कार्डबोर्ड को हम इस तरीके से सर्कल में कट करके निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें कट करके निकाल लेना है। उसका देखिए हम ग्लिटर फॉर्म शीट लेंगे पिंक कलर की, उसमें भी सर्कल छोटा सा निकाल लेंगे। फिर हमने जो लिप्स बनाई है उसको हम किसी भी नुकीली चीज़ से इस तरीके से शेप दे देंगे।
ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमें सारा बना देना है। उसके बाद हम ग्लू की हेल्प से जो हमने ग्लिटर फॉर्म शीट कट की थी वो कार्डबोर्ड के ऊपर बीच में हम इसको चिपका देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर हमें मिरर्स लेना है थोड़े बड़े साइज़ के सर्कल वाले, इसको इस तरीके से हमें इसके किनारे पूरा लगा देना है। यकीन मानिए बहुत ही सुंदर सा कैंडल होल्डर तैयार होगा। और ये कैंडल होल्डर और वॉल डेकोर आप किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको लास्ट में बताऊंगी इसको बनाने के बाद। ये देखिए, तो इस तरीके से हमें बना देना है। इतना सुंदर मतलब वेस्ट मटेरियल से बन गया, बस इसमें मिरर लगा है, बाकी सारी चीज़ें तो आपको पता है बहुत ही ईजिली मिल जाती हैं। ये देखिए मैंने इसके बाद इस लिप्स को यहाँ पे इस तरीके से वन बाई वन करके चिपका देना है। ये मेरा बहुत ही फेवरेट वाला DIY है और वेस्ट मटेरियल से बहुत ही खूबसूरत लगा। हम लोग वेस्ट कैंडल जला के जो वेस्ट होता है उसको फेंक देते हैं, तो मैंने सोचा चलो उसका भी कुछ DIY करते हैं। तो बस ये वेस्ट मटेरियल से इतना सुंदर सा DIY बन के हमारा रेडी हो जा रहा है। ये देखिए, वाओ, जस्ट वाओ, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। सो, अगर आपको वीडियो ज़रा सी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए हमारा बन के रेडी हो गया। अब इसको आप देखिए इस पहले इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं आप कैंडल होल्डर, इसके ऊपर आप कैंडल्स जला सकते हैं। ये देखिए तो बहुत ही सुंदर सा लग रहा है। इसको आप रंगोली में भी रख के वहाँ पे भी कैंडल जला सकते हैं, दिवाली की रंगोली में, वहाँ भी बहुत सुंदर लगेगा ये। और इसको दू-, दूसरा मेथड जो है उसमें आप सेलो टेप या कोई भी नए पेपर टेप का यूज़ करके, देखिए मास्किंग टेप का यूज़ करके इसको वॉल पे लगा सकते हैं। देखिए इसके त-, करके यहाँ पे वॉल पे लगा देंगे तो बहुत ही सुंदर सा हमारा वॉल डेकोर तैयार हो जाएगा। चलिए थर्ड DIY करते हैं। तो थर्ड DIY में देखिए मेरा ये कि ये गिफ्टेड वॉच थी, मेरे हस्बैंड को मिली थी ऑफिस से, इसको लिखा हुआ था, तो इस तरीके से लगाना अच्छा नहीं लगता। मेरे पास और भी इस तरीके की वॉचेस हैं। फिलहाल मैंने पहली बार इसको DIY किया, मैंने सोचा ये अच्छी लगेगी तो नेक्स्ट मैं बाकी करूँगी। फिर इसको हम इस तरीके से पहले ओपन कर ले रहे हैं और मुझे ये इफ़को को हाइड करना है तो बिल्कुल मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। तो ये पेपर्स आते हैं, बहुत ही ईजिली मिल जाते हैं, किसी भी क्राफ्ट शॉप पे मिल जाएगा। इसको मैं इस तरीके से सर्कल कट करके निकाल ले रही हूँ। देखिए ऐसे कट कर लेना है। इसके बाद हमें इसी के साथ इस तरीके का ग्लू भी लेना होता है, और ये ग्लू नहीं भी है तो आप फेविकॉल और पानी को बराबर मात्रा में मिला के बना सकते हैं। सिंपल वही होता है, वही ये होता है, इसमें पानी और फेविकॉल बराबर मात्रा में होता है, क्योंकि बहुत हार्ड नहीं होता, बहुत थिक ही नहीं होता है और अच्छे से स्टिक हो जाता है। इस तरीके से हमें इसमें पहले ग्लू को अप्लाई कर लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने अप्लाई कर लिया। थोड़ा सा आप जो इसकी सुइयाँ होती हैं इसको लूज़ कर दीजिएगा ताकि इस पर ग्लू ना लगे। उसका देखिए हम इसको इस पर लगा देंगे और बीच वाला हिस्सा जो है उसको हम थोड़ा सा कट कर देंगे ताकि हम सुइयों को निकाल सकें बाहर। तो इस तरीके से मैंने बाहर निकाल दिया है और इसको अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर से हमारा बन गया वॉच बनेगा। एक क्योंकि बीच में हमने कट करके निकाला तो थोड़ी फट गई थी, तो उसमें से एक मैंने और इस तरीके से कट कर निकाल के इसको इस पर चिपका दिया है। तो उसके बाद फिर लग ही नहीं रहा है कि हाँ बिल्कुल ये अलग तरीके से है या इसमें दिख नहीं रहा। बहुत ही सुंदर सा ये बन के हमारा रेडी हो जा रहा है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा ये, इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा ग्लू अप्लाई कर देंगे। ये देखिए इसका देखिए मैंने कुछ डायमंड शेप के गोल्डन मिरर का यूज़ किया है यहाँ पे। देखिए जो नंबर्स है ना उसके बीच में मैं इस तरीके से लगा रही हूँ।
ये देखिए, इस तरीके से हमें लगा देना है। मतलब इतनी खूबसूरत सी डिजाइनर वॉच हमारी कुछ चीज़ों के यूज़ से हमारी बन जाती है। अगर आपके, आपको भी इस सब तरीके की वॉच मिलती है, आपके पास कोई प्लेन वॉच है, उसको भी आप इस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। और लगाने के बाद फिर बहुत ही अच्छी फीलिंग आ रही है। मतलब एकदम ऐसा लगता है कि हमने हमने डिजाइनर वॉच मार्केट से खरीदी है, जैसे होम टाउन वगैरह में मिलती है। ये देखिए, उसके बाद मैंने डायमंड शेप के ही मिरर का, छोटे मिरर का यूज़ किया है। ये जो हमने पेपर लगाया था उनके बीच में इस तरीके से हम इसको पूरा चिपका देंगे। ये देखिए, वन बाय वन करके। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको चार डी I wise में सबसे बेस्ट डी I Y कौन सी लग रही है और आप इसमें से कौन सी डी I Y try करने वाले हैं इस दिवाली। ये देखिए, इस तरीके से हमारा पूरा हमें इस लगा देना। उसके बाद मेरे पास ये पेपर रोल जो आते हैं ना, ये लेस वाले पेपर वाले, इसको मैंने सेम कलर का यूज़ किया है, थोड़ा सा ये एक्वा कलर में, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से एक बेस मिल जाएगा इसको। ये देखिए, तो इस तरीके से हमारा वॉच बहुत ही सुंदर सा वॉच बनकर रेडी हो जाता है। एकदम सिंपल सी गिफ्टेड वाली वॉच और हमने उसको एकदम डिजाइनर वाली वॉच में कन्वर्ट कर दिया। तो आप बताना क्या आपके पास इस तरीके की कोई वॉच है और अगर है तो आप उसके साथ उसको इस तरीके से रेनोवेट कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगेगा। चलिए इसको हम हैंग कर देते हैं। वाओ, मेरे घर में एक चांद चाँद लग गया। मेरे पास एक पुरानी वॉच है जो वो पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी है, ये वुडन की है। इस पर मैं चौक पेंट का यूज़ कर रही हूँ, चौक पेंट एक्वा कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी चाहें यूज़ कर सकते हैं। मुझे एक्चुअली मेरे घर में बहुत सारी चीज़ें एक्वा हैं तो मुझे उसी थीम के साथ ये मैच हो जाएगा। और इस पर दो कोट हमने कर दिया है, बहुत ही सुंदर सा इसका कलर पूरा चेंज हो जाएगा। मैंने इस पर कोई डेकोरेशन नहीं की क्योंकि मुझे ये ऐसे ही सिंपल बहुत अच्छा लग रहा है। आप चाहें तो इस पर कुछ मिरर्स वगैरह का वर्क कर सकते हैं, लेकिन मुझे सिंपल ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से हमने इसको डेकोरेट कर दिया और ये हमारी थीम के साथ बहुत ही अच्छे से मैच हो जा रहा है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको मेरी डी I Y कैसी लगी। Happy Diwali to all of you. और पहले की वीडियोस भी आप जरूर चेक करना। Bye bye.